फ्रेंड्स, डिलीवरी के बाद 40 दिनों तक महिलाओं को आराम करने की सलाह दी जाती है। ये 40 दिन रिकवरी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। ये औरत के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं ये 40 दिन। तो फ्रेंड्स, 40 दिन आपको ज़रूर आराम करना चाहिए। डिलीवरी चाहे नॉर्मल हो या ऑपरेशन से, या फिर आपकी डिलीवरी नॉर्मल हुई है या फिर आपकी सिजेरियन डिलीवरी हुई है, दोनों ही स्थितियों में 40 दिन तक आराम करने की सलाह दी जाती है। डिलीवरी के बाद महिला को 40 दिन दिए जाते हैं जिसमें वो पूर्ण रूप से आराम कर सके, वो अपनी बॉडी को रिलैक्स कर सके। फ्रेंड्स, वो अपनी बॉडी को रिकवर कर सके। और ये 40 दिन बहुत ही अहम होते हैं। इस दौरान शरीर के बहुत सारे घाव होते हैं, वो भरते हैं और बॉडी अपने पहली वाली पोजीशन में भी आती है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि डिलीवरी के बाद 40 दिनों में रिकवरी पीरियड में महिलाओं को क्या करना चाहिए, इस दौरान आप अपनी देखभाल कैसे कर सकती हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो इसी से रिलेटेड होने वाला है। आज के वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि आफ्टर डिलीवरी आपको अपनी देखभाल किस तरीके से करनी चाहिए, किन-किन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना चाहिए आफ्टर डिलीवरी। तो hello guys, welcome back to my YouTube channel Shashi pregnancy tips. Friends, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिया करो। तो फ्रेंड्स, चलते हैं टॉपिक की तरफ। नंबर एक होता है नींद लेना है ज़रूरी। बच्चे के जन्म के बाद माँ के लिए भरपूर नींद ले पाना बहुत ही मुश्किल काम होता है, लेकिन नींद लेना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसीलिए जब भी आपको मौका मिले अपने बच्चे के रूटीन के हिसाब से ही आपको भी सोना चाहिए। जैसे ही आपका बच्चा सोए तो आपको भी थोड़ी बहुत नींद ले लेनी चाहिए। फ्रेंड्स, क्योंकि बच्चे ना स्टार्टिंग में, शुरुआती दिनों में बच्चे दिन में वो सोते हैं और रात को वो जागते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको भी उसी टाइप से अपना रूटीन बना लेना चाहिए। आपको अपना, जैसे ही आपका बच्चा सोए आपको भी थोड़ी बहुत नींद ले लेनी चाहिए, नहीं तो फ्रेंड्स बगैर नींद लिए आपको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको इस समय मानसिक और शारीरिक थकान महसूस हो सकती है और आपको लगेगा कि जैसे ये समय ख़त्म ही नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आपके ये 40 दिन, जापे के ये 40 दिन आपके जैसे ही ख़त्म होंगे तो आपकी ये गाड़ी धीरे-धीरे ट्रैक पर आने लगेगी। तब तक आप अपने बच्चे के सोने पर ही सो जाएं, इससे कुछ हद तक आपकी नींद पूरी हो सकेगी। नंबर दो होता है डिलीवरी के बाद मालिश। डिलीवरी के दौरान शरीर की मांसपेशियों में खिंचाव और कमजोरी आ जाती है, जिसे दूर करने के लिए मालिश को बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। मालिश से शरीर की थकान दूर करने और रक्त प्रवाह में सुधार आने में हेल्प मिलती है। सी सेक्शन के बाद पैरों और कमर की मालिश करवाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
शरीर की कमजोरी दूर होती है और आपको ताकत भी महसूस लगती है। नंबर तीन होता है पोस्ट डिलीवरी डाइट। डिलीवरी के बाद माँ के शरीर को ताकत और एनर्जी देने के लिए गोंद के लड्डू खिलाए जाते हैं। ऐसे ही कुछ और भी चीज़ें होती हैं जो डिलीवरी के बाद शरीर को ताकत देने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होती हैं। तो गोंद के लड्डुओं की तरह ही और भी कई चीज़ें हैं, जैसे मेवे के लड्डू आप ले सकते हो, मेवे की पंजीरी भी बना के आप लोग खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये आपको डिलीवरी के बाद शरीर को ताकत देने में हेल्प करती हैं। ये स्तनों में दूध बढ़ाने का भी काम करती हैं। फ्रेंड्स, इस समय पर आपको मेथी के लड्डू भी आप लोग खा सकते हो। मेथी आपके शरीर में भी हेल्प मिलेगी रिकवरी करने में, क्योंकि मेथी गर्म होती है और आपके बच्चे को दूध भी अच्छे से आएगा, तो आप मेथी के लड्डुओं का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर चार होता है डिलीवरी के बाद टाँकों की देखभाल। फ्रेंड्स, ऑपरेशन के बाद टाँकों को भरने के लिए आप कुछ तरीके अपना सकते हो। नंबर एक, अगर आपकी A P A P C otomy हुई है तो आप डिसइनफेक्टेड को मिलाकर गुनगुने पानी में बैठ जाएं। इससे आपके टाँके वाली जगह है वो साफ़ होगी और आपको दर्द से भी राहत मिलेगी। नंबर दो, ठंडी सिकाई से दर्द और सूजन को भी कम किया जा सकता है। एक तौलिया लें और उसमें बर्फ़ को लपेटकर टाँके वाली जगह पर सिकाई करें। नंबर तीन, इन्फेक्शन से बचने के लिए टाँके वाली जगह पर रोज़ क्रीम या फिर दवाई लगा सकते हो। नंबर पाँच होता है पति के साथ बिताएं समय। पेरेंट्स बनने के बाद कपल को एक दूसरे के लिए ज़्यादा समय नहीं मिल पाता है और आप दोनों ही बस बच्चे की ज़रूरतों को और परवरिश में आप बिजी रहते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, बच्चा पैदा होने के बाद आपके ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आ जाती है जिसको आपको हैंडल करने में थोड़ा सा वक्त लगता है।
तो फ्रेंड्स।
कुछ टाइम आपको अपने जैसे बच्चे, जैसे ही आपका सो जाए आपका बच्चा, तो उसके बाद थोड़ा सा टाइम निकाल कर आप अपने पति के साथ टाइम स्पेंड कर सकते हो, जिससे आपको थोड़ा सा ना राहत मिलेगी और मेंटली भी आप थोड़ा सा खुश महसूस कर सकोगे। तो फ्रेंड्स, आप अपना पति के साथ कुछ टाइम स्पेंड कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, ये थी कुछ बातें जिनको आपको अपनी डिलीवरी के बाद फॉलो करना है। 40 दिनों में आपको इन सब चीज़ों को फॉलो करना है तो आपकी बॉडी एकदम स्वस्थ एंड तंदुरुस्त हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। कल मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लेना। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.